To friends, welcome to my ExamAspire. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं मॉडर्न हिस्ट्री से the Indian national movements INC के बारे में आज हम पढ़ेंगे। छोटा सा टॉपिक है, वीडियो के एंड तक बने रहना है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है। अब यहाँ से हम जितने भी पॉइंट्स पढ़ेंगे वो सारे के सारे जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जल्दी से कॉपी पेन लीजिए और अपने नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए और साथ ही साथ इनको याद करना भी शुरू कर दीजिए, ठीक है। फिर आईएनसी जो है फॉर्म्ड हुआ था उस टाइम पे वॉइसरॉय कौन थे, तो लॉर्ड डफरिन। ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब आईएनसी फॉर्म्ड हुआ था तो वॉइसरॉय कौन थे, तो आपने याद रखना है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन का टाइम क्या था, 1884 टू 88 का, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ते हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस। नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, कोलकाता में हुई थी, 1883 में हुई थी, ठीक है। फिर हम पढ़ते हैं Indian National Union. Indian National Union जो है कब फॉर्म हुई, किसने करी, ठीक है। अठारह सौ चौरासी में इंडियन नेशनल यूनियन फॉर्म्ड हुई और किसने की, बाय एओ ह्यूम ने, ठीक है। फिर हम पढ़ते हैं नेक्स्ट हमारा पॉइंट आ जाता है National Conference plus Indian National Union merge Indian National Congress in 1885 by A O Hume, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है कब फॉर्म्ड हुई, अठारह सौ पचासी में हुई, किसने करी, एओ ह्यूम ने। क्वेश्चन बन जाता है ये भी हमारा, एक क्वेश्चन हमारा ये बन गया कि पहला वॉइसरॉय कौन था, फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस कब हुए, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा कि यूनियन, इंडियन नेशनल यूनियन कब फॉर्म्ड हुई, किसने करी। फिर आ जाता है इंडियन नेशनल कांग्रेस कब फॉर्म्ड हुई, किसने करी, ठीक है। उसके बाद first meeting of INC, first meeting कब हुई इंडियन नेशनल कांग्रेस की, किसने ऑर्गेनाइज कराई, कहाँ पे हुई, कब हुई, ठीक है। ये चीजें आपने याद करनी है। तो organised by A O Hume at Gokul Das Tejpal Sanskrit College on 28 December 1885 in Bombay. इसको याद कर लीजिए पूरी की पूरा ये। फिर है एओ ह्यूम, ये कौन थे, ये रिटायर्ड ब्रिटिश सिविल सर्वेंट थे। फिर जो मीटिंग हुई थी आईएनसी की, जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की, W C Banerjee. W C Banerjee कौन थे, first president of INC and attended by 72 delegates. और ये जो फर्स्ट मीटिंग थी वो 72 डेलीगेट्स ने भी अटेंड करी। इन 1886 में the delegates to Congress become 436, ठीक है। 1836 में कितने हो गए, 436। तो ये चीजें आपने यहाँ से याद रखनी है। पहला आप एक बार रिपीट कर लीजिए कि हमने क्या क्या पढ़ा कि आईएनसी में जो फर्स्ट वॉइसरॉय थे वो कौन थे, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस कब हुई, इंडियन नेशनल यूनियन कब फॉर्म्ड हुई, किसने करी, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो कब फॉर्म्ड हुई, किसने करी, फर्स्ट मीटिंग कहाँ पे हुई, कब हुई, और ठीक है, और किसने ऑर्गेनाइज करवाई, एंड जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी आईएनसी की उसको की अध्यक्षता जो है किसने की, और फर्स्ट जो प्रेसिडेंट थे आईएनसी के वो कौन थे, ठीक है। इतने से यहाँ से ये क्वेश्चन बनते हैं। Initial leaders of INC, Indian National Congress के जो प्रारंभिक लीडर्स थे उनके बारे में हम पढ़ते हैं।
कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे पहले ऐसे भारतीय थे जिनको अठारह में इंडियन सिविल सर्विस से डिसमिस कर दिया, ठीक है। और ये दूसरे ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने जो है Indian civil service exam clear किया था 1869 में। ये चीज लिख लेनी है आपने कि 1869 में इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस एग्जाम जो है क्वालिफाई किया और ये दूसरे ऐसे भारतीय थे। अब पहले कौन थे जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विस क्वालिफाई किया? वो थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। पहले ऐसे भारतीय थे जिन्होंने आईसीएस का एग्जाम क्लियर किया 1863 में, ठीक है। नाम में आपने कंफ्यूज नहीं होना है, एक है सत्येंद्र नाथ टैगोर, एक है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ओके, तो लिख लेना है ये चीज आपने अपनी नोटबुक पे। फिर नेक्स्ट है हमारा, इन्होंने जो है इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाई 1883 में, ठीक है। किसके अगेंस्ट? एल्बर्ट will controversy के अगेंस्ट जो है इन्होंने अठारह में इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाई, ठीक है। और इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस को मर्ज किया आईएनसी के साथ इन 1885 में। लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और सुरेंद्र नाथ बनर्जी को और किस नाम से जाना जाता है? इंडियन वर्क एंड राष्ट्र गुरु के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इन्होंने किस चीज का विरोध किया? पार्टीशन ऑफ बंगाल का इन्होंने विरोध किया। He also founded Indian Association in 1876 in Kolkata. Next है हमारे जी सुब्रमण्य अय्यर। इन्होंने जो है मद्रास महाजन सभा के थ्रू जो है नेशनलिज्म का प्रचार किया। He also founded the Hindu and Swadesamitran, ठीक है। क्या फाउंड किया? हिंदू एंड स्वदेशामित्रन। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम दादा भाई नौरोजी के बारे में, ठीक है। दादा भाई नौरोजी जो है also known as grand old man of India, इनको किस नाम से जाना जाता है? Grand old man of India, ठीक है, और इंडियन अनऑफिशियल एम्बेसडर। फिर नेक्स्ट हम पढ़ते हैं he was first Indian to become the member of British House of Common in between 1892 to 95, ठीक है। ये पहले ऐसे भारतीय थे जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन के मेंबर बने। कब बने? अठारह सौ बानवे से पचानवे तक। फिर he also founded East India Association in 1866 in London. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये, ये जो है क्वेश्चन के तरह एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमारा गोपाल कृष्ण गोखले जो है इनको महात्मा गांधी का पॉलिटिकल गुरु कंसीडर किया जाता है और इन्होंने 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की भी स्थापना की। फिर है हमारे एम जे रानाडे। एम जे रानाडे और जे सुब्रमण्यम अय्यर ने जो है मद्रास महाजन सभा की भी नींव रखी इन 1884 में, अठारह में and Poona Sarvajanik Sabha in 1867 for social reform and national awakening. ठीक है, इसी के साथ अभी हमारा आईएनसी का जो है ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें हम और भी आगे थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट जो है टू पार्ट्स में होगी ये वीडियो, ये पूरा टॉपिक। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड अगर कोई आपके और फ्रेंड जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर करें और अपनी फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। Thank you.